हेलो दोस्तो आप सभी का एक ने वीडियो में स्वागत है और दोस्तो आज हम लोग एक interesting paragraph लिखने जा रहे हैं तो आज का वीडियो काफी interesting और knowledgeable है आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे मैं आप लोग को एक एक रूल बताऊंगा आप लोग को कोई दिक् बाजार है तो ऐसे sentence में हम लोग there का यूज करते हैं जैसे एक घर है there is a house एक सबजी बाजार है there is a vegetable market मेरे घर के पास near my house there is a vegetable market near my house दोस्तो इसे वेजी टेबल नहीं पड़ना है vegetable there is a vegetable market near my house यहाँ एक बड़ा बाजार है this is a big market आप चाहें तो यहाँ पर it का भी यूज कर सकते हैं it is a very big market एक साबताहिक बाजार है it is a weekly market यह भीड भाडवाला बाजार है it is a crowded market दोस्तो इसे आप market पड़ सकते हैं actually यही सही है it is a crowded market यहाँ कई लोग आते हैं यहाँ पर लिखेंगे many people come here many people come here और ते एक बेखती एक बड़े थैले के साथ आता है everybody comes यहाँ पर ace add कर देंगे यह simple present tense में है everyone, everybody, each one यानि कि each और every हमेशा singular number में रहता है इसलिए यहाँ पर वर्ब में ace add कर देंगे everybody comes एक बड़े थैले के साथ with a big bag everybody comes with a big bag हमें यहाँ सभी परकार की सबजियां मिलती है तो यह भी यह simple present tense में सबसे पहले लिखेंगे कि हमें मिलती है we gate यहाँ पर acs add नहीं करेंगे क्योंकि we first person होता है I और we इसके साथ generally ace या es नहीं लगाते है सिर्फ third person singular number यानि कि he, she, it और कोई एक बेखती रहे या एक नाम रहे तो हम लोग verb में acs लगाते हैं लेकिन यहाँ पर use नहीं करेंगे we get हमें मिलती है सभी परकार की सबजियां all kinds of vegetables यहाँ यानि कि here we get all kinds of vegetables here here को आप पहले भी लिख सकते हैं here we get all kinds of vegetables हमें यहाँ ताजा सबजियां मिलती है we get fresh vegetables here और दोस्तो फ्रेश का object क्या होता है stale यानि कि बाची we get fresh vegetables here या फिर here we get fresh vegetables यहाँ सबजियां सस्ता रहती है तो यहाँ पर लिखेंगे the vegetables are cheap here the vegetables are cheap here यहाँ बिक्रेता बैठते हैं तथा सबजियां बेचते हैं तो यह भी है simple present tense यानि कि सबसे पहले subject फिर वर्व इसमें ACS लग सकता है फिर object तो यहाँ पर है यहाँ बिक्रेता बैठते हैं तो यहाँ पर लिखेंगे the vendors आप sellers भी लिख सकते हैं sit here and sell vegetables the vendors sit here and sell vegetables वे सुबह तथा शाम में बैठते हैं they sit in the morning and evening they sit in the morning and evening उन्हें यहाँ बैठने के लिए पैसे चुकाने पड़ते हैं जैसे दोस्तो मुझे जाना पड़ता है I have to go उन्हें पैसे चुकाने पड़ते हैं यहाँ बैठने के लिए to sit here they have to pay money to sit here प्रतेक बिक्रेता का अस्थान निश्चित होता है तो यहाँ पर लिखेंगे every vendor's place is fixed every vendor's place is fixed वे लोगों को आकर्शित करने के लिए चिलाते हैं they shout to attract people they shout to attract people वे रोचक तरीकों से चिलाते हैं तो यहाँ पर लिखेंगे they shout in interesting ways they shout in interesting ways किसान अपने खेतों से सबजियां लाते हैं तो यह अभी शिम्पल प्रेजेंटेंस में say के लिए from यूज करते हैं तो यहाँ पर लिखेंगे the farmers bring vegetables from तो यहाँ अच्छी दरों पर सबजियां बेचते हैं यह एक बहुत ब्यास्त बाजार है it is a very busy market it is a very busy market यह बाजार कई गरीब बिक्रेताओं को रोजगार देता है this market gives jobs यहाँ पर ace add कर देंगे क्योंकि market यहाँ पर singular है यानि कि एक बचन में है singular number में है this market gives jobs कई गरीब बिक्रेताओं को to many poor vendors this market gives jobs to many poor vendors लोग यहाँ मोल भाव करते देखे जाते हैं तो यह passive voice में है जैसे माली जी यह मुझे देखा जाता है I am seen यानि कि image आर प्लस वर्व थ्री उसे प्रहाया जाता है He is taught लोग यहाँ मोल भाव करते देखे जाते हैं People are seen लोग देखे जाते हैं मोल भाव करते हुए bargaining here People are seen bargaining here आया दोस्तों इसे एक बार शुरू से पढ़ लेते हैं There is a vegetable market near my house It is a very big market It is a weekly market It is a crowded market Many people come here Everybody comes with a big bag We get all kinds of vegetables here We get fresh vegetables here The vegetables are cheap here The vendors sit here and sell vegetables They sit in the morning and evening They have to pay money to sit here Every vendor's place is fixed They shout to attract people They shout in interesting ways The farmers bring vegetables from their farms They sell vegetables at good rates here It is a very busy market This market gives jobs to many poor vendors People are seen bargaining here I hope friends आज का वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा यदि यह मेरा effort आप लोग को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दिजेगा मेरे चैनल पर जितने भी वीडियोज हैं सभी वीडियोज को जरूर देखेगा तो आपकी इंगलिस जरूर इंप्रूव होगी All right friends Thanks for watching Have a great day